हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gadwal Education में। दोस्तों हमने जैसे कि Computer की सीरीज को शुरू कर रखे थे और इस सीरीज में दोस्तों हमने ऑलरेडी आठ क्लासों को पूरा किया है। यदि दोस्तों अभी तक उन आठ क्लासों को आपने नहीं देखा है ना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, वहां से आप उन तमाम क्लासों को जो हमने पहले पूरा किया है उस लिंक के माध्यम से आप उन सभी क्लासों को क्रम से देखिएगा। ये क्वेश्चन दिल्ली पुलिस के लिए आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं दोस्तों। इस सीरीज में दोस्तों हम उन क्वेश्चनों को डिस्कस करना शुरू कर रहे थे जो कि दिल्ली पुलिस पुराने पेपरों में आपको बहुत बार आपको पूछे गए हैं, और यहीं से आपको क्वेश्चन आगे जो आने वाले जो दिल्ली पुलिस के पेपर में जो Computer से रिलेटिव जो कंटेंट है आपको इन्हीं क्लासों में यहाँ से डिट्टो देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन को आगे की सेशन को आगे की ओर बढ़ाते हैं। आगे की ओर बढ़ाने से पहले दोस्तों बता दूं, यदि आपने मेरा टेलीग्राम Channel Join नहीं किया है तो आप मेरा टेलीग्राम Channel Join कर लें, सर्च कर लें Gadwal Education, Gadwal Education. वहां से आपको जितने भी जो क्लासें होती है, अन्य कोई इंफॉर्मेशन होती है, मैं वहां से आपको प्रोवाइड करवाता हूं। और दोस्तों रोज शाम चार बजे लाइव क्लास आपके लिए होती है। पिछले दो रोज से नहीं हो रही क्योंकि कोई टेक्निकल इश्यू है, इस वजह से नहीं हो पा रही है। आगे कंटिन्यू रहने वाली है दोस्तों। चलिए तो आज के फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है हमारे सामने, उसको पढ़ लेते हैं हम। और क्वेश्चन है बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में क्लिपबोर्ड कंटेंट को पेस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? कहीं भी आप किसी भी एमएस वर्ड की यदि बात करें ना, मैंने दोस्तों आपको पिछली क्लासों में यदि आप मेरे साथ कंटिन्यू बने हुए थे ना, तो एक चीज आप लोगों ने सीखा होगा। कुछ मैंने आपको पांच से दस कुछ शॉर्टकट कुंजियों के बारे में बताया था मैंने आपको, जैसे कि इस क्वेश्चन में उन्हीं दस क्वेश्चन जो शॉर्टकट कुंजी मैंने बता रखी थी उन्हीं से पूछा गया पेस्ट करने के लिए। पेस्ट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का हम लोग प्रयोग करते हैं, तो एक तो होती है कंट्रोल प्लस सी होता है, कंट्रोल प्लस सी होता है कॉपी करने के लिए होता है। यदि वही बात करूं कंट्रोल प्लस we की बात करूं तो वे पेस्ट करने के लिए होता है। यदि वही बात करूं कंट्रोल प्लस एक्स बात एक्स को यदि मैं पुश करूंगा तो वहां से कट के लिए होगा। यदि मैं कंट्रोल प्लस पी दबाऊंगा तो प्रिंट आउट निकलने के लिए आपको वो अन्य जो जानकारी है प्रिंट से रिलेटिव वो आपको शो होने लगती है वहां से। कंट्रोल प्लस जेड की बात करूं तो अंडू होता है, वहां से जो भी आपने कुछ काटा है या कुछ और कुछ किया है वो वापस वापस लाने के लिए आपको दबाना पड़ेगा, वहां से कंट्रोल प्लस जेड दबाना होगा। तो यहाँ पूछा पेस्ट करने के लिए, तो पेस्ट करने के लिए हम किसको किसका यूज कर यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस वी का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार दोस्तों 141 नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब आपका होता क्या, ए आपका सही विकल्प होता। इसी प्रकार दोस्तों बढ़ते हैं एक बेहतरीन क्वेश्चन की ओर, स्क्रीन पे आपके आ ही चुका होगा। ये भी दोस्तों आपको दिल्ली पुलिस के पेपर में ही पूछा गया है और बिंदास रहिएगा दोस्तों, आपको आगामी पेपर में इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। बस आप इन तमाम जितनी भी क्लासें मैंने प्रोवाइड करवाई हैं, आगे मैं प्रोवाइड करवाने वाला हूं आपको, उन सभी क्लासों को आप 15 से 20 मिनट निकाल के एक आध बार इनको रिवीजन कर लें आप लोग, कि आप इनको टेस्टों के अनुसार भी देख लें कि जैसे हम कंप्यूटर का टेस्ट देते हैं वहां भी तो क्वेश्चन नंबर आता है, फिर अपन उनका आंसर सोचते हैं या वहां से अपन कुछ लिखते हैं, तो वैसे इनके भी लिखते जाएं कि आपने 10 में से या 20 में से कितने क्वेश्चन यहाँ से सही किए हैं। और रोजाना दोस्तों क्लास में मैं आपको 20 क्वेश्चन ही प्रोवाइड करवाता हूँ, जो आपको 15 से 20 मिनट में लगभग लगभग याद भी हो जाता है। यदि आप इस वीडियो को दोबारा भी देखते हो तो स्पीड डबल करके इसको देख लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे ये क्वेश्चन। एमएस वर्ड में टेक्स्ट की लाइन के ऊपर छोटे अक्षर अंकित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? यदि हमें एमएस वर्ड में टेक्स्ट की लाइन के ऊपर टेक्स्ट की लाइन के ऊपर छोटे अक्षर अंकित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग करते हैं? यदि हम टेक्स्ट के ऊपर छोटी लाइनों के यदि ऊपर हमें कुछ लिखना होता है या कुछ अंकित करना होता है तो हम किसका प्रयोग करते हैं, ये जला, जरा जल्दी बताइएगा, कमेंट बॉक्स में लिखें आप कि इसका सही आंसर क्या रहने वाला है। 142 नंबर के क्वेश्चन का सही विकल्प क्या रहने वाला है? तो दोस्तों बता दूं सबस्क्रिप्ट रहने वाला है। क्या होता है? सबस्क्रिप्ट होता है, जहां अपन छोटे अक्षरों को वहां से लिखने का काम करते हैं। नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ लेकर चलता हूं। अगले सवाल हमारा एक बहुत प्यारा सा सवाल है और उसमें दिया गया है कि एमएस वर्ड में पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं। एमएस जो वर्ड होता है, इस एमएस वर्ड में कोई भी पैराग्राफ होता है, इस पैराग्राफ को यदि हमें सेलेक्ट करना होता है तो सेलेक्ट करने के लिए हम किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? दोस्तों ये शॉर्टकट कुंजी वाले जो क्वेश्चन है ना वो इंपॉर्टेंट है, हर साल आपको पेपर में पूछ लिए जाते हैं। पिछले पेपर में भी, पिछले पिछले जो पेपर हैं उन पिछले पेपरों में भी आपको ढेरों क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये तो आसान सी बात थी दोस्तों, किसी भी एमएस वर्ड में यदि हमें पैराग्राफ को सिलेक्ट करना होता है तो पैराग्राफ पर हम दोस्तों क्या करते हैं, डबल क्लिक करते हैं। डबल जैसे ही क्लिक करते हैं तो पूरा पूरा का पूरा जो पैराग्राफ होता है वो पूरा का पूरा पैराग्राफ ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाता है। यदि आप किसी पूरे पेज को सिलेक्ट करना चाहते हैं ना, जैसे एमएस वर्ड के पूरे ही पेज को सिलेक्ट करना चाहते हैं, जितने भी आपके पास आपने काम कर रखा है उसके लिए काम आता है कौन सा, कंट्रोल प्लस ए आता है। यदि किसी पूरे टेक्स्ट को यदि आपको सेव करना हो तो। और यदि पैराग्राफ की बात करें तो डबल ट्रिपल क्लिक करते हैं। कितना करते हैं, ट्रिपल क्लिक करते हैं। विकल्प होता ए सही। अगला सवाल।
एमएस वर्ड में पहले से मौजूद डाक फाइल को खोलने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? आपके पास एमएस जो वर्ड होता है, इस एमएस वर्ड में पहले से मौजूद कोई फाइल होती है, उस फाइल को शॉर्टकट कुंजी का, किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करके आप उसको ओपन कर लेते हैं, ऐसा करके आप लोगों को पूछा गया है। तो बताइएगा जरा कि क्वेश्चन का सही विकल्प क्या रहने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दूं, यदि आप किसी भी मौजूद आपके पास एमएस वर्ड में कोई फाइल है, यदि उसको आप खोलना चाहते हैं तो वहां से आप शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं कंट्रोल प्लस ओ का। किसका प्रयोग करते हैं? कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग करते हैं। तो कंट्रोल प्लस ए ओ या विकल्प होता हमारा डी सही विकल्प होता। इसी प्रकार दोस्तों आपको आगामी पेपर में भी इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। ये जितने भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवाने वाला हूं, इन तमाम क्वेश्चनों को आप एक आध बार परीक्षा में परीक्षा में जाने से पहले एक आध बार आप उनको देख के जाइएगा। नेक्स्ट अगला सवाल, हमारा अगला सवाल है यहाँ से कि एमएस वर्ड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? एमएस जो वर्ड है, इस एमएस वर्ड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन के बारे में पूछा गया है। तो चलिए तो विकल्पों को पढ़ते हैं। देखें विकल्प हमारे पास ये है कि एक टेबल में सम संख्या में पंक्तियां और स्तंभ हो सकते हैं, ऐसा कह रखा है। दूसरा, एक टेबल में विषम संख्याओं में पंक्तियां और स्तंभ हो सकते हैं। अगला, एक टेबल में स्तंभों की संख्या पंक्तियों की संख्या से अधिक नहीं हो सकती है। एक टेबल में पंक्तियों और स्तंभों की संख्या अलग अलग हो सकती है। देखो दोस्तों, यहां से आप विकल्पों को देखते हैं ना, तो किसी टेबल में सम पंक्तियां भी हो सकती हैं और किसी टेबल में विषम पंक्तियां भी हो सकती हैं, ये दोनों विकल्प सही हैं। और दोस्तों एक टेबल में पंक्तियों और स्तंभों की संख्या, बिल्कुल ये बात भी सही है, डी विकल्प भी सही है। यहां से गलत कथन है कौन सा? सी विकल्प, कि एक टेबल में स्तंभों की संख्या पंक्तियों की संख्या से अधिक नहीं हो सकती, ये तो कोई जरूरी नहीं है। तो यहां से विकल्प होता गलत, कौन सा विकल्प है यहाँ? सी विकल्प होता। तो 145 नंबर के क्वेश्चन का यदि विकल्प भी बताते ना आप लोग, तो यहाँ से कौन सा बताते? सी विकल्प बताते। इसी प्रकार दोस्तों बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल स्क्रीन पे आ ही चुका है हमारा। सबसे पहले तो हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि एमएस एक्सेल 2007 में डॉक्यूमेंट को खोलने और बंद करने, यहां से दोस्तों ये लिखा हुआ है बंद, खोलने और बंद करने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? किसी भी एमएस वर्ड की जो फाइल होती है, इस एमएस वर्ड की फाइल को खोलने और बंद करने से रिलेटिव सत्य कथन के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों इसका सत्य कथन क्या होता, चलिए तो देखते हैं कि डिफॉल्ट रूप से एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट को खोलने पर इसमें कोई पेज नहीं होता है। ऐसा तो नहीं होता, पेज तो होता ही है, एक आध चाहे से एक ही पेज हो, लेकिन पेज तो होता है इसमें।
एक नई फाइल खोलने के लिए विंडोज बटन में न्यू पर क्लिक करें, ऐसा कुछ दे रखा है। किसी डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए विंडो के ऊपरी दाएं कोने पर पर क्लिक करते हैं, नहीं, किसी भी डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए विंडो में ऊपरी, वहां से तो वो क्या हो जाता है, ये वाला जो बटन होता है तीन होते हैं, एक तो यूं होता है आपके पास, गुणे का सिंबल होता है तुम्हारे पास, एक हमारे पास होता है कुछ इस प्रकार का डब्बा सा बना हुआ होता है, ऐसा होता है। तो माइनस तो उसको मिनिमाइज कर देता है, बंद थोड़ी करता है, तो ये गलत भी, ये कथन भी गलत है। डॉक्यूमेंट को खोलने के लिए शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस एफ होती है, नहीं, कंट्रोल प्लस एफ नहीं होती। यहां से दोस्तों सही विकल्प होता बी, कि एक नई फाइल खोलने के लिए विंडो बटन में अपन न्यू क्लिक करते हैं। विंडो की जो होती है उस विंडो में जाके अपन न्यू पर जैसे ही क्लिक करते हैं ना न्यू फाइल, वैसे ही आपके पास एमएस वर्ड का नया जो आपके पास डॉक्यूमेंट है वो ओपन होने लगता है। तो बी विकल्प दोस्तों यहाँ से सही होता। बढ़ते हैं दोस्तों हमारे अगले प्यारे से सवाल की तरफ। अगला प्यारा सा सवाल है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे बाइनरी फाइल फॉर्मेट के नाम से जाना जाता है, उसे एमएस वर्ड के पुराने संस्करणों जैसे कि एमएस वर्ड सत्तानवे से एमएस वर्ड 2003 तक के तीन तक के उपयोग किया जाता था। ऐसा करके पूछा गया है कि ऐसी कौन सी बाइनरी फाइल फॉर्मेट के नाम से जाना जाता है जिसको हम एमएस वर्ड के पुराने संस्करणों के नाम से जानते हैं। वो दोस्तों यहाँ से कौन सा है, वो दोस्तों है यहाँ से डॉट डॉस एक्स होता है। इसको अपन सन 2003 से पहले एमएस वर्ड में काम में लेते थे। आजकल तो दोस्तों एमएस वर्ड 2011 आ चुका है, 2013 भी आ चुका है, ऐसे अलग अलग आ चुके हैं। तो 2003 के संस्करण से पहले अपन एमएस वर्ड की जो फाइलें होती थी ना, वहां लिखा हुआ होता है डॉट डॉट DOCX, वहां अपन लोग काम में लेते थे। तो 147 नंबर के क्वेश्चन का सही विकल्प दोस्तों आप लोग जान पाए होंगे। दोस्तों सेशन आपको पसंद आए और यदि आपके लिए उपयोगी साबित हो तो ये दोस्तों इसके लिंक को आप अपने अन्य साथियों को शेयर करें। आप व्हाट्सएप, फेसबुक यहाँ से आप लोग इसके शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यदि आप लोग मेरे टेलीग्राम Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो मेरे टेलीग्राम Channel को ज्वाइन करें, Gadwal Education, Gadwal Education. दोस्तों वहां से आपको डेली लाइफ में कुछ क्यूज करवाता हूं, वो क्यूज आप लोग लगा सकते हैं। कुछ इंफॉर्मेशन होती है वो भी मैं आपको वहीं से प्रोवाइड करवाता हूं। तो आप मेरे टेलीग्राम Channel अवश्य ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या आप डायरेक्टली सर्च भी कर लें। आप दोनों में से कोई सा जो आपको सही लगे वैसा आप लोग ज्वाइन कर लें। नेक्स्ट अगला सवाल हमारा दोस्तों, अगला सवाल है कि एक एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में पैराग्राफ को एडिट करने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का उपयोग किया जा सकता है? दोस्तों एमएस वर्ड का कोई भी डॉक्यूमेंट होता है, उस डॉक्यूमेंट का जो पैराग्राफ होता है, उस पैराग्राफ में यदि हम कुछ एडिट करना चाहते हैं तो एडिट करने के लिए जो शॉर्टकट कुंजी का हम इस्तेमाल करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं कंट्रोल प्लस एम का। किसका करते हैं दोस्त? कंट्रोल प्लस एम का उपयोग करते हैं। तो यहाँ से दोस्तों 148 नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब होता ए विकल्प होता कि किसी भी एमएस वर्ड की जो फाइल होती है उस फाइल में पैराग्राफ में यदि हम कुछ एडिट करना चाहें तो कंट्रोल प्लस क्या दबाएंगे, एम दबाएंगे। ए विकल्प दोस्तों हमारा यहाँ से सही होगा। और दोस्तों अब मैंने कुछ शॉर्टकट कुंजियां आपको पहले डिस्कस करवा चुकी है। यदि आप मेरे साथ सेशन में शुरुआत से कंटिन्यू बने हुए हैं ना तो आप जान ही पाए होंगे मैंने आज भी आपको पांच सात शॉर्टकट कुंजियां बताई हैं। और अक्सर अक्सर हमें परीक्षा में शॉर्टकट कुंजियों से रिलेटिव क्वेश्चन देखने को मिल ही जाता है। हर पेपर में एक आध एक आध क्वेश्चन तो आने वाला है दोस्तों। तो 148 नंबर के क्वेश्चन का तो आप बता ही देते। और दोस्तों एक सेपरेट वीडियो में हम लोग ऐसा कुछ करने वाले हैं कि जितनी भी शॉर्टकट कुंजियां जो उपयोगी होती हैं, परीक्षाओं की दृष्टि से इंपॉर्टेंट होती हैं, उन शॉर्टकट कुंजियों को देखेंगे दोस्तों। यहां से एक सौ उनचास नंबर के क्वेश्चन को पढ़ें आप। एमएस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा मान्य है चेंज केस विकल्प नहीं है? चेंज केस के बारे में पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा चेंज केस नहीं है, ऐसा कुछ करके पूछा गया है। और नहीं है दोस्तों, कई बार देखो परीक्षा में है पूछा जाता है, नहीं बता क्या जाते हैं। टोगल केस भी होता है, अपर केस भी होता है, लोअर केस भी होता है, लेकिन जो पास्कल जो केस होता है ना वो नहीं होता है दोस्तों एमएस वर्ड में, ये कभी भी प्रयोग में नहीं लाते हैं। तो एक सौ उनचास नंबर के क्वेश्चन का सही विकल्प तो जान ही चुके हैं, कौन? बी विकल्प। और दोस्तों रोजाना आप मेरे साथ लाइव क्लास में जुड़ जाइएगा चार बजे, जिसमें हम कंप्यूटर के क्वेश्चनों को देखते हैं, और रात नौ बजे हम साइंस के कंटेंट को पढ़ते हैं दोस्तों, वहां से भी आप लोग जुड़ सकते हैं। दोस्तों एक आध दिन से आपकी लाइव क्लासें नहीं हो पा रही हैं क्योंकि कुछ इश्यू आ रहा है, उसकी वजह से लाइव क्लास नहीं हो रही है, लेकिन अगले रोज से कंटिन्यू रहने वाली है दोस्तों, आप बिंदास रहिएगा। नेक्स्ट अगला सवाल एक सौ पचास नंबर का क्वेश्चन है कि एमएस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा दृश्य विकल्प व्यू ऑप्शन किसी डॉक्यूमेंट के कंटेंट को बुलेट पॉइंट के रूप में दर्शाता है, ऐसा हमें दिया गया है। किसी भी एमएस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा दृश्य विकल्प ऐसा होता है जो डॉक्यूमेंट में कंटेंट को बुलेट पॉइंट के रूप में दिखाता है। जैसे कई बार अपन अंडरलाइन करते हैं ना, वैसे हम एमएस वर्ड में भी ऑटोमेटिक जैसे जैसे हम काम करते हैं वहां जिस लाइन के नीचे अपन अंडरलाइन करना चाहें वो हो जाती है। तो बुलेट पॉइंट के रूप में क्या दर्शाता है, अंडरलाइन दर्शाता है। बी विकल्प दोस्तों यहाँ से सही होता। इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, आगामी परीक्षाओं में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। एक दोस्तों पेपर में आपको शॉर्टकट कुंजियां जो जितनी भी होती हैं, शॉर्टकट जो कुंजियां होंगी उन शॉर्टकट कुंजियों को आप लोग पढ़ के जाइएगा। हर पेपर में आपको एक आध एक आध क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है दोस्तों वहां। अगला एक प्यारा सा सवाल तुम्हारे सामने आ ही चुका है, पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं।
कि एमएस वर्ड की एक टेबल में न्यूनतम कॉलम्स कितने हो सकते हैं। एमएस जो वर्ड होता है, इस एमएस वर्ड की एक टेबल में न्यूनतम कॉलम्स कितने होते हैं, ऐसा करके हमें पूछा गया है। न्यूनतम कॉलम की बात करें ना तो कम से कम न्यूनतम कॉलम कॉलम होता है वहां कितना, एक होता है दोस्तों। यहां से एक सौ इक्यावन नंबर के क्वेश्चन का विकल्प भी बताते ना तो क्या बताते, ए विकल्प हमारा यहाँ से राइट जवाब होता। इसी प्रकार दोस्तों बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हमारा ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट एमएस वर्ड में एक खुली फाइल को सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस का समा, समान होता है। जैसे कि हम किसी भी एमएस वर्ड में किसी फाइल को सेव करते हैं तो अपन क्या दबाते हैं, अक्सर अक्सर जिस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं वो होती है कंट्रोल प्लस एस। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमने पिछले क्लासों में कुछ शॉर्टकट कुंजियों को सीखा है, आज भी मैंने कुछ शॉर्टकट कुंजियों को वापस से आपको बताया। कंट्रोल प्लस एक्स कट करने के लिए होती है, कंट्रोल प्लस सी जो होती है वो कंट्रोल प्लस सी कॉपी करने के लिए होती है, कंट्रोल प्लस we paste करने के लिए होती है, कंट्रोल प्लस एक्स कट करने के लिए होती है, कंट्रोल प्लस पी प्रिंट करने के लिए होती है, कंट्रोल प्लस ए जो होता है वो किसी भी पेज को पूरा ऑल ओवर जो चीजें होती हैं उनको सेलेक्ट करने के लिए होती है। और एक और जान चुके कंट्रोल प्लस एस जो होती है वो किसी भी फाइल को सेव करने के लिए काम में आती है। लेकिन कंट्रोल प्लस एस के समान जो अन्य शॉर्टकट कुंजी हम लोग काम में ले सकते हैं ना वो होती है शिफ्ट प्लस एफ बारह। शिफ्ट प्लस एफ बारह से भी हम एम एम एस जो वर्ड है उसके कंटेंट को हम सेव करने के लिए काम में ले सकते हैं। तो यहाँ दोस्तों विकल्प होता है एक सौ बावन नंबर के क्वेश्चन का डी विकल्प हमारा राइट जवाब होता। इसी प्रकार दोस्तों अगला एक बेहतरीन सा सवाल तुम्हारे सामने आ चुका है। क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ें आप कि निम्नलिखित में से कौन सा एमएस वर्ड का में कट या कॉपी किए जाने के किए जाने किए गए टेक्स्ट को संग्रहित करता है, ऐसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एमएस वर्ड में जो अपन कट काम कट या कॉपी के लिए जो टेक्स्ट को संग्रहित करता है ना वो दोस्तों होता है क्लिपबोर्ड। कौन होता है दोस्तों? क्लिपबोर्ड होता है। तो एक सौ तिरपन नंबर का जो क्वेश्चन है, एक सौ तिरपन नंबर के क्वेश्चन का विकल्प होता ए यहाँ से सही जवाब होता। इसी प्रकार दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन आपको आगामी पेपर में भी पूछे जाने वाले हैं। जैसे जैसे क्वेश्चन आप लोग पढ़ रहे हैं वैसे वैसे आप कमेंट बॉक्स में लिखते जाएं कि आप कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर सोच पा रहे हैं, क्या आपने सही दिया है या आपने गलत जवाब दिया है। और दोस्तों इसी प्रकार रोज सेशन में मैं चार बजे आपको कंप्यूटर से रिलेटिव कंटेंट आपको याद करवाता हूं, उसमें मैं आपको बीस क्वेश्चन ही प्रोवाइड करवाता हूं। ऐसे ही रात की बात करें तो रात को मैं नौ बजे लाइव आता हूं, नौ बजे साइंस की क्लास होती है, वहां से आप इन दोनों क्लासों को जोड़ सकते हैं, दोनों क्लासों में जुड़ सकते हैं। अपना अन्य कोई साथी है उस अन्य साथी को भी यहाँ से आप लोग ज्वाइन करवा सकते हैं। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि मेरे आगामी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचने वाला है। दोस्तों आज का अगला सवाल है, अगला सवाल हमारा ये है कि एमएस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा व्यू ऑप्शन दिखाता है कि आपका डॉक्यूमेंट वेब पेज के रूप में कैसा दिखाई देता है। ऐसा ही क्वेश्चन आपको देखो यहाँ से दिखाई दे रहा होगा, आपको दिल्ली पुलिस के पेपर में पूछा गया है ये क्वेश्चन कि एमएस वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा व्यू ऑप्शन जो होता है वो ऐसा दिखाता है कि आपका डॉक्यूमेंट वेब पेज के रूप में कैसा है। तो उसकी बात करूं तो वेब लेआउट होती है, वो कौन होती है दोस्तों? वेब लेआउट होती है, जहां से अपन किसी भी जो डॉक्यूमेंट होता है उस डॉक्यूमेंट के बारे में देखते हैं कि वो वेब पेज के रूप में है या नहीं है। तो एक सौ चौवन नंबर के क्वेश्चन का सही जवाब होता क्या? बी हमारा सही जवाब होता, वेब पेज हमारा यहाँ से सही आंसर होता। इसी प्रकार के बेहतरीन क्वेश्चन आपको आगामी पेपर में भी देखने वाले हैं। ये जितनी भी क्लासें मैं आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूं, उन सभी क्लासों में आप शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। एक आध बार आप इनको देख लें खुद ब खुद, जिससे कि क्वेश्चन जो आपके लिए अब जो नहीं आ रहे हैं वो भी आपको आने लग जाएंगे दोस्तों। और रोजाना बीस क्वेश्चन कम से कम आप लोग याद कर ही सकते हैं। अगला सवाल दोस्तों हमारा ये है कि एमएस वर्ड में टेबल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। एमएस वर्ड की जो टेबल होती है, इस एमएस वर्ड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है उसके बारे में दे रखा है। एक टेबल में केवल एक रो और एक कॉलम हो सकता है, बिल्कुल यदि आप एक रो और एक कॉलम बनाओगे तो वहां एमएस वर्ड में वो भी हो सकता है, बिल्कुल ये तो सही है। और दोस्तों क्वेश्चन को थोड़ा सही पढ़े आप, कई बार हमें परीक्षा में ऐसे क्वेश्चनों का सामना करना पड़ता है, सही पूछ सकते पूछा जाता है, गलत बता के आते हैं, गलत पूछा जाता है और हम सही बता के आ जाते हैं, फिर घर आने के बाद पता चलता है कि हमें क्वेश्चन में पूछा गया क्या था। तो सत्य पूछा गया है, ए विकल्प यहाँ से दोस्तों सही है। बी विकल्प की बात करूं तो एक टेबल में केवल एक रो हो सकती है, बिल्कुल ऐसा भी हो सकता है, एक रो भी हो सकती है, बी विकल्प भी सही है, ऐसा कोई बाध्य नहीं है। सी विकल्प की बात करूं, एक टेबल में अभाज्य संख्या में कॉलम नहीं हो सकता, ये कोई जरूरी नहीं है, अभाज्य संख्या में नहीं हो सकती, आप चाहें जितने कॉलम बना सकते हैं वहां। अभाज्य संख्याओं का मतलब है जिसमें खुद का ही भाग जाता हो, अन्य किसी संख्या का भाग नहीं जाता हो, जैसे दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, तो इस प्रकार से दे रखा है। तो सी विकल्प दोस्तों यहाँ हमारा गलत होता है इसके बारे में। तो एक सौ पचपन नंबर के क्वेश्चन का सही विकल्प बताते तो कौन सा होता? सी हमारा दोस्तों यहाँ से सही विकल्प होता, क्योंकि इसमें गलत चीजें दे रखी हैं। बाकी परीक्षा में थे तो आपको सी विकल्प तक ही, तक ही जाना था, बाकी अब यदि घर प्रैक्टिस बेस पे बैठे हैं तो आप इनको भी पढ़ लें, डी विकल्प को भी पढ़ लें। एक टेबल में केवल एक कॉलम हो सकता है, बिल्कुल एक टेबल में एक कॉलम हो सकता है, तो ए बी डी ये तो सही है, गलत कौन सा है? सी, तो जवाब होता सी विकल्प।
अगला सवाल, एमएस वर्ड में एक font size drop down box है, इसके माध्यम से चयन किया जा सकने वाला सब बड़ा फॉन्ट साइज क्या हो सकता है? एमएस वर्ड जो होता है, इस वर्ड में एक फॉन्ट साइज ड्रॉप जो ड्रॉप डाउन बॉक्स होता है उसके माध्यम से चयन किया जा सकने वाला सब बड़ा फॉन्ट साइज क्या होता है? सबसे बड़ा जो फॉन्ट साइज होता है ना, सबसे सबसे बड़ा जो फॉन्ट साइज होता है वो क्या होता है? सबसे छोटे की बात करूँ ना तो सबसे छोटा फॉन्ट यदि कहीं पूछा जाए ना इसमें, तो सबसे छोटा फॉन्ट तो होगा आठ का, और सबसे बड़े फॉन्ट की बात करें तो 72 होगा, बेहतर होगा दोस्तों। यहाँ से सबसे बड़ा पूछा तो ए विकल्प बताते हैं कि एमएस वर्ड का जो फॉन्ट साइज जो ड्रॉप डाउन बॉक्स का होता है जो सबसे बड़ा होता है वो तो होता है 72, और सबसे छोटे की बात करें तो सबसे छोटा होगा दोस्तों कितना, एट होगा। क्वेश्चन को पढ़े होंगे, जान पाए होंगे। अगले सवाल की तरफ लेकर चलता हूं दोस्तों आपको, और अगले सवाल में आपको यूं पूछा गया है कि एक एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में हाइपरलिंक डालने के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का आप लोग उपयोग करते हैं? किसी भी एमएस वर्ड की जो फाइल होती है उसमें यदि आप किसी हाइपरलिंक को डालना चाहते हैं तो हाइपरलिंक को डालने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का हम लोग प्रयोग करते हैं, ऐसा करके हमें पूछा गया है। तो किसका प्रयोग करते हैं, चलिएगा बताइएगा देखें। तो दोस्तों यहाँ क्वेश्चन को पढ़ लिए होंगे आपको, ये दोस्तों सात दिसंबर के पेपर में आपको पूछा गया क्वेश्चन है। और इसी प्रकार के दोस्तों यदि आप इन तमाम क्लासों में कंटिन्यू रह के सारी चीजों को सीख लेते हैं ना, तो ये क्वेश्चन जो है मैंने आपके लिए एमसीक्यू जो आपको आपके लिए तैयार किए हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे दोस्तों। वहां से कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होंगे आपको हूबहू वहां से देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब होता कंट्रोल प्लस जो के होता है, इस कंट्रोल प्लस के का हम लोग उपयोग करते हैं किसमें, कोई भी एमएस वर्ड की जो फाइल होती है उसमें हाइपर जो लिंक होता है उस लिंक को डालने के लिए अपन जिस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं वो होता है कंट्रोल प्लस के। अगला सवाल एक सौ अट्ठावन नंबर का सवाल है कि जब आप एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट में किसी टेबल के किसी मध्यवर्ती सेल का चयन करते हैं और शिफ्ट प्लस टैब कुंजी को दबाते हैं तो क्या होता है? किसी भी आप सेल को यदि चुनते हैं वहां से और यदि कंट्रोल प्लस टैब का प्रयोग करते हैं तो क्या परिवर्तन देखने को मिलता है, ऐसा करके पूछा गया है। तो पढ़ते हैं विकल्पों को कि वर्तमान सेल के पास की राइट सेल के कंटेंट को सिलेक्ट कर लिया जाता है, नहीं, ऐसा नहीं हो पाता है। अगला पढ़ते हैं, वर्तमान सेल के पहले लेफ्ट सेल के कंटेंट को सिलेक्ट, बिल्कुल यदि आप शिफ्ट प्लस टैब दबाते हैं तो जो आपने काम कर रहे हो उसमें सेल के पहले का जो कंटेंट होता है या जो सेल होती है वो सेलेक्ट होने लगती है दोस्तों। ये विकल्प यहाँ से एक सौ अट्ठावन नंबर का जो क्वेश्चन था वहां से बी विकल्प यहाँ से सही होता कि किसी भी सेल के पहले के जो कंटेंट होता है उसको अपन सेलेक्ट करना चाहते हैं तो शिफ्ट प्लस टैब का हम लोग प्रयोग करेंगे वहां से, तो बी विकल्प दोस्तों यहाँ से हमारा सही होता। अगला सवाल एक बेहतरीन सवाल है दोस्तों, इसमें भी आपको शॉर्टकट कुंजी से रिलेटिव, तो दोस्तों आपको बता दूं शॉर्टकट कुंजियां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आगामी परीक्षाओं के लिए। तो आप देख रहे हो बहुत सारे क्वेश्चन आपको शॉर्टकट कुंजी से रिलेटिव पूछे गए हैं। एमएस वर्ड के डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है, ऐसा करके पूछा गया है। कोई भी एमएस वर्ड की फाइल होती है, यदि इस एमएस वर्ड की फाइल को आपको बंद करना हो, डायरेक्ट बंद करना हो, तो आप किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं, ऐसा करके यदि हमें पूछा जाए तो आप लोग बताना कि हम जिस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं वो दोस्तों होती है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू। कौन होती है दोस्तों? कंट्रोल प्लस डब्ल्यू होती है, जिसके द्वारा हम किसी भी एमएस वर्ड, एमएस जो वर्ड होता है उसकी फाइल को अपन डायरेक्टली बंद कर सकते हैं। एक सौ उनचास नंबर के क्वेश्चन का विकल्प होता ए सही होता। अगला सवाल, अगला सवाल है यहाँ से दोस्तों कि जो आज के सेशन का अंतिम सवाल रहने वाला है, एमएस वर्ड में पेस्ट ऑप्शन के लिए निम्नलिखित में से किस कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? ऐसा क्वेश्चन आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं कि किसी भी एमएस वर्ड की फाइल होती है उसमें यदि किसी भी कंटेंट को यदि आप पेस्ट करना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमने आज ये नौ नंबर की क्लास ली है, इससे पहले दोस्तों हमने आठ क्लासों को पूरा किया है। यदि अभी तक आपने उन क्लासों को नहीं देखा है तो क्रम से आप उन सभी क्लासों को देखते हुए आइए, जिससे कुछ कुछ जुड़ाव की चीजें भी समझ में आए। जैसे कि जो साथी मेरी पिछली क्लासों में बना हुआ था कंटिन्यू, उनके लिए बता दूं इस क्वेश्चन के लिए वो ये यदि वो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को पढ़ रहे होंगे ना, उनके लिए बहुत ही आसान चीज है ये क्वेश्चन। तो ऐसा को, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताने वाले हैं कि एमएस वर्ड में पेस्ट करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग करते हैं। आज भी यदि इस क्लास में भी यदि आप लोग कंटिन्यू बने हैं ना, तो मैंने कुछ पांच सात शॉर्टकट कुंजियों का आपको सिखाया है कि कंट्रोल प्लस सी होती है पेस्ट करने के लिए, कंट्रोल प्लस पी होती है वो क्या काम करती है प्रिंट करने के लिए, पेस्ट करने के लिए नहीं होती, ये तो मैं बता देता हूँ। ये तो किसी भी टेक्स्ट को प्रिंट करने के लिए, किसी भी फाइल को यदि हमें प्रिंट करना हो तो होना होता है ना, तो हम उसको सेलेक्ट कर ले करके कंट्रोल प्लस पी का उपयोग करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आप ही जवाब बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखें। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, रोज शाम आपके लिए रोज शाम को मैं चार बजे आपके लिए कंप्यूटर की एमसीक्यू की जो सीरीज है उसको कंटिन्यू करता हूं और रात नौ बजे लाइव सेशन में हम लोग जानते हैं साइंस की जो मैंने सीरीज शुरू कर रखी है उसको शुरू करते हैं। तो वहां से आप दोनों क्लासों में जुड़ सकते हैं। अब तक की जितनी भी क्लासें हो चुकी हैं उनको भी आप लोग देख, देख सकते हैं। कमेंट बॉक्स में मैं, मैं आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, उस प्लेलिस्ट के लिंक के माध्यम से आप उन सभी क्लासों को क्रम से देख सकते हैं दोस्तों। तो इसी प्रकार दोस्तों इस क्वेश्चन का तो आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताने ही वाले हैं। और दोस्तों मिलते हैं इसके अगली क्लास में, अगले सेशन में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल और अपना साथ यूं ही बनाए रखिए। आपकी जो लर्निंग है उस लर्निंग को आप कंटिन्यू सीखने का प्रयास आप जारी रखें। और दोस्तों इसी प्रकार मिलते हैं एक जोश और जुनून के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद।